करेंगे भोपाल की, जहाँ प्रदेश में बढ़ रहे महिला अपराध को लेकर अब सियासत शुरू हो चुकी है। कांग्रेस के नेता और पदाधिकारी अब सामूहिक उपवास करने जा रहे हैं। बता दें कि ये उपवास दिग्विजय सिंह और कमलनाथ दो दिग्गज नेता एक साथ करते नजर आएंगे। बता दें कि भोपाल स्थित न्यू मार्केट में रोशनपुरा चौराहे पर यह कार्यक्रम कांग्रेस करने जा रही है। भंवर जितेंद्र सिंह और जीतू पटवारी भी इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। सभी जिला अध्यक्ष अपने अपने समर्थकों के साथ इस प्रदर्शन में शामिल होंगे। वहीं आपको बता दें कि हर जिलाध्यक्ष को 100-100 कार्यकर्ताओं के साथ आने का लक्ष्य दिया गया है। तो कुल मिलाकर यह कहा जाए कि सरकार को महिला अपराध पर घेरने की कोशिश आज कांग्रेस करेगी। और सबसे बड़ी बात यह होगी कि दो पूर्व मुख्यमंत्री भी इस कार्यक्रम में एक साथ बैठकर उपवास करते नजर आएंगे। चलिए इस खबर पर हमारी संवाददाता रंजना हमारे साथ लाइव जुड़ गई, उनका रुख कर लेते हैं। रंजना, दो पूर्व मुख्यमंत्री और सबसे बड़ी बात यह कि विधानसभा चुनाव के बाद कमलनाथ जी का अचानक से पब्लिक अपीयरेंस, और वो भी एक विरोध प्रदर्शन में, कई मायने इसके भी निकाले जाएंगे। और महिला अपराध को लेकर इससे पहले भी कांग्रेस ने बीजेपी को घेरने की तमाम कोशिशें की।
जी शुभांगी, बिल्कुल कांग्रेस का आज सामूहिक उपवास है। रोशनपुरा चौराहे की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जिसमें बड़े स्तर पर ये जो उपवास है और इसके माध्यम से सरकार को घेरने को लेकर जो कांग्रेस की तैयारियां हैं वो आज इस उपवास के माध्यम से देखने को मिलेगी, क्योंकि एक ये एक ऐसा सामूहिक मंच है जहां पर तमाम जो बड़े और दिग्गज नेता हैं इस उपवास में शामिल हो रहे हैं, चाहे वो पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह की बात करें या फिर जो पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ है, वो एक साथ एक मंच पर यहाँ पर बैठेंगे। और इसी के साथ ही जो कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी और बड़ी संख्या में जो कार्यकर्ता हैं आज इस उपवास में शामिल हो रहे हैं। और मुद्दा यही है कि Madhya Pradesh में जिस Madhya Pradesh में जिस तरीके से महिलाओं और बच्चियों पर लगातार अपराध बढ़ रहे हैं, उसको लेकर अब जो कांग्रेस पार्टी है अपनी आवाज बुलंद करने जा रही है। और जहां तक रहा शुभांगी, जो आपने सवाल किया कि एक तरह से कमलनाथ फिर से एक्टिव नजर आ रहे हैं, तो जी हाँ, ये वही बात है, क्योंकि लगातार इस बात को लेकर सवाल भी किए जा रहे थे कि जो कमलनाथ है वो नजर नहीं आ रहे, चाहे वो बड़े प्रदर्शन हो या फिर पार्टी की जो बड़ी एक्टिविटीज हो। तो अब एक तरह से कांग्रेस जब कमलनाथ इस प्रदर्शन में, इस उपवास कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं, तो एक तरह से अब ये भी संदेश देने की कोशिश है कि वो अब फिर से सक्रिय हो रहे हैं, क्योंकि जो राहुल गांधी हैं उनसे भी कमलनाथ की मुलाकात हुई थी। तो इसके पीछे अब बड़ी बातें यही है कि कांग्रेस पार्टी को बहुत ज्यादा मजबूत करना है।
रंजना, एक एंगल यहां पर यह भी बन रहा है, चूंकि कल एक बड़ी बैठक कांग्रेस की हुई थी, पीसीसी चीफ जीतू पटवारी ने ये बैठक ली थी और कहीं ना कहीं आने वाले दिनों में उपचुनाव भी होने हैं।
और अभी मध्य प्रदेश
इस नजरिए से भी शायद कांग्रेस लाइमलाइट में आकर सरकार को घेरना चाहती है और दोनों दिग्गज नेताओं को एक मंच पर शायद लाया ही इसलिए जा रहा है ताकि कांग्रेस एक इंपैक्ट दिखा सके, एका दिखा सके कि उनकी पार्टी में कितनी एका हो गई है।
जी शुभांगी, बिल्कुल कांग्रेस में अनुशासनहीनता और लगातार जो गुटबाजी है इसको लेकर चीजें निकलकर सामने आती रही हैं, क्योंकि एक यही जो कमी है वो लगातार देखने को मिलती थी कि यहाँ पर जो एक एकजुटता है, एक अनुशासनता है वो नजर नहीं आती है। तो आज जब एक मंच पर इतने सारे लीडर्स एक साथ जुटेंगे तो उसके माध्यम से यही दिखाने की कोशिश होगी कि कांग्रेस पूरी तरह से अनुशासन के साथ आगे बढ़ रही है। कार्यकर्ताओं को एक जो मंत्र है जीत को लेकर, दो जो उपचुनाव है उस पर।
जी चलिए, कुल मिलाकर अंजना ये कहा जाए कि एक और देखा जा रहा है बीजेपी का भी मंथन जारी है, उपचुनाव को लेकर बीजेपी भी तैयारियां कर रही है और कहीं ना कहीं कांग्रेस चाहती है कि वो भी कहीं पीछे ना हटे, इसलिए शायद आज ये विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। फिलहाल बहुत शुक्रिया आपका तमाम बातचीत के लिए। आगे।